लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें जिसने एक बंदर में से मानव का मूल रूप उजागर किया वो अगनी उसके अंदर ही थी मानव ने अपनी भूख मिटाने के लिए अगनी प्रजोलित की उस अगनी से दीपक जला कर उसने रोशनी फैलाई युगो युगो से वो अपने अंदर छिपी अगनी को रोशन करता आ रहा है ताकि वो ज्वाला हमेशा चलती रहे काम, क्रोध, लोब, मद, मदसर जैसी भावनाओं से वो ज्वाला जलती है वो ज्वाला मानव को राख कर डालती है रोशनी की जगमगाती किरन, बन जाती है क्रोध की धदकती ज्वाला वो ज्वाला हमें शुरुवात में दिखाई नहीं देगी, पर अंत उसी ज्वाला से होगा हाँ अंत और इस अंत का कारण है आकांग शाही दुखों का, आकांग शाही दुखों का, मूल है, मूल है, दुख का मूल है, लोब ही मोह बढ़ाता है, मोह से जन्म लेता है प्रतिशोध अपेक्षाय लोब का रूप लेती है, और लोब ही मनुश्य घटक सिद्ध होता है, अपेक्षाही सब दुखों का, मूल है, और जो अपेक्षा सभी दुखों का, मूल है, वो तो हमारे रिदय के अंदर समाई हुई होती है, जब किसी को बच्चा हो ना हो, तब मन में लड़ बाटने की इच्छा होती है, और अगर लड़की हुई, तो उसके लिए वर ढूणने की इच्छा जागरुत होती है, और लड़का हुआ तो, तो उसके लिए सुन्दर पत्नी लाने की इच्छा, विवाहा के बाद बच्चा होने की इच्छा, और लड़की हुई, तो वर ट्रीक से बैठना हर एक दिन, हर एक पल तुम्हारे दिमाग में इच्छाय उमडती रहती है इच्छाओ के बिना जीवित रहना मुमकिन है मुमकिन है तुम बताओ मुमकिन है क्या नहीं सही कहा मुमकिन नहीं है धर्ती के किसी भी जीव को ये संभव नहीं है इसका कारण है जिस भगवान ने हमें बनाया उसी ने इच्छाएं भी बनाई इतने रस भरे कीर्टन में भी तुझे नहीं दा रही है कीर्टन रस भरा है क्योंकि उसे पैसे मिलने वाले है उसे मुफ्त में करने को बोलो जुबान तूट जाएगी उसकी मुझ को लख्वा मार जाएगा अब बास बंद कर ऐसे बूल रही है जैसे तेरे बाप का बैसा जा रहा है उसकी सारी चाला की सिर्फ पैसों के लिए है लेकिन उसका ध्यान सिर्फ और सिर्फ और तो पर है लिचचड कहीं का जी जी वो बन कर इतनी कंधी बाते कैसे आती है तेरे जुबान पर बस ये समझ लो कि मेरी पैदाईश ही खुबी है तुम नहीं कर पाओगी शांती से कीर्दन सुन तो हम शांत रहकर आगे बढ़ने की सोचते हैं लेकिन रिदे की इच्छा थोड़े ही शांत होती है कामातूर कोई भेद नहीं जानता इच्छाए कोई डर नहीं मानती जन का मूल ही कामुकता है और कामुकता का मूल इच्छा मतलब हमारे मन की इच्छाए कामुकता जितनी ही प्राकृतिक है लेकिन क्योंकि हम सब भे समाज में रहते हैं तो हमें कामुकता और अप्यक्षा के उपर काबू रखना जरूरी है नहीं तो हम में और बाकी प्राणियों में क्या फर्क रहे जाएगा कुछ भी हां कहता है काबू होना चाहिए अगर इतनी ही हिम्मत है तो मेरी आखों में बस दो मिनट देख कर दिखा फिर देखती हूँ तुम्हारा कामुकता पर काबू रखना नहीं तुम्हें नाचना चाया तो देखना ठर्की कहीं का ची अब बसकर जो मन में आयर बोलती जाती है, मुझे सब के सामने शर्मिंदा मात करना, चल अब घर वापस चल, वैंकर है अमा, अब हम निकलते हैं, ठीक, चलो अब ये गन्ना कहां से मिल गया तुझे, मा पेड के उपर बैट कर मुझे घूर रहा था, कह रहा था मेरे पास आओ, काश मुझे इतनी आसानी से सब कुछ मिल जाता, तेरी बाते मेरी समझ से तो बाहर है, तेरे पिताची घर पर इंतिजार कर रहे होंगे हम लोगों का, तुम्हारा पियक्कडपती इंतिजार कर रहा होगा, तुम्हारा, मेरा नहीं समझी, अगर उसे मेरा इतना ही खयाल होता तो अब तक मुझे कम से कम तीन चार बच्चे हो चुके होते बिलकुल उसी तरह जैसे मेरी बाकी सहेलियों के हुए मली, जो किस्मत में लिखा होगा वो जरूर होगा धीरस रख बेठा एक जगए खड़े रहने से घर चल कर पास नहीं आएगा हमें खुद चल कर घर जाना होता है किस्मत भी वैसी ही है बेकार में बैठकर किस्मत को कोसने से बहतर है कि खुद खड़े होकर अपनी किस्मत बदल लो ऐसे क्या देख रही हो? तुम मेरा दर्ब क्या समझ पाओगी? पता नहीं कैसी मा हो तुम? तुम भी तो कभी मेरी उम्र की थी ना? फिर भी तुम्हें मेरी तकलीफ महसूस क्यों नहीं होती? चलो अभी तीन कोस और चलना है चलते चलते सोचना चलो मली कैसी की गाड़ी की आवाज आ रही है जड़ा जा कर देख तो देखो मेरी जिन्देगी तो जहन्नूम बन चुकी है रात की नींद भी किसमत में नहीं लिखी है शायद देखना पहुच गए अम्मा राजु चाचा की गाड़ी है ओ राजु की बेटी सरसु पेट से है शायद दर्द शुरू हो गया होगा मैं जाकर पानी गर्म करती हूँ तु गर्म नाल काटने के लिए चाकु लेकर आ जल्दी कर पहुच गए बेटी सुमय उटो सुमय उटो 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 हम कि अपार अप्राव मत सर्सू कुछ नहीं होगा कुछ नहीं हो थोड़ा जूर लगाओ मली उसका हाथ पक्रों कुछ नहीं होगा बेटा बस हो गया यह मत रखो सर्सू अम उस्थे नहीं साजाता अमा यह जिल्ला क्यों रही है ठीक अकल से पीना छोड़ दूंगा थोड़ा बेटी सर्सू थोड़ा जूर लगाओ बेटी एमली हाथ पकड़ इसका पकड़ इमटर को सर्सू अब मुझे नहीं लगता मैं बचूर कि अब अब सोजा इमली पाहर जक्रपने बाप को बोल अपना मुब बंद रखे उसने सुना होता तो आज वो मेरा बाप नहीं होता अ अब हो गया हो ही गया सर्सू हां अब है कैसी हो रहत है अभी बच्चे के आवाज में चुला रहे हैं आप हमारे लिए देवदा से कम नहीं हो पुर्णमा आप नहीं होती तो यह सब इतना असान नहीं होता मैं तो इश्वर की सेविका हो मेरा काम है उसका ये स्रजन सही सलामा तुम तक पहुंचाना बच्चा कितना प्यारा है तुम्हारा बिल्कुल अपनी मा पर गया है अगर बेटा अपनी मा जैसा हो तो किस्मत वाला होता है अपनी नहीं होता है झाला है झाल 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 किसका सामान होगा कोई है कोई है यहाँ अपने जूते उतार कर गए है सारा सामान भी यहीं छोड़ दिया है मुझे नहीं लगता अब कोई वापस आने वाला है अज पाइख़वाई आकोई अपने अरे यहाँ ख़्याफ अथे अछे में अचे जीवन से निराशो कर नदी में कुद्ध कर जान दे दी नहें आदेंगी है कोई है मेरी आवाज सुनाई दे रही है अरे बचाओ कोई है कि बचाओ अरे किसी ने नदी में कूद कर जान दे दी है चिला क्यों रहे हो तो तुम जिन्दा हो हे भगवान मैं तुम्हें ही बचाने के लिए मदद मांग रहा था मुझे लगा तुम डूब कर मर गए पानी के अंदर मुझे क्या सुनाई देगा हाँ ये भी सही है अगर मुझे दिखाई देता तो चिलाता ही क्यों है ना लेकिन तुम अपना सामान यहां छोड़कर वहाँ पानी में क्या कर रहे थे पानी के अंदर सांस रोक कर रखने की योग क्रिया कर रहा था साधना कहते हैं इसे महा भारत में दुर्योधन भी ऐसे ही साधना किया करता था लगता है तुम उसी की आनुयाई हो अरे वा तुम तो बहुत कुछ जानते हो भगवान ने मुझे आखे नहीं दी है लेकिन सीखन समझ सकते हो तो फिर अपना पेट कैसे पालते हो मैंने जरूर से ज्यादा कमा लिया है तो सोचा थोड़ा घूम लिया जाए ताकि अपनी जमीन से जुड़ा रहा हूं प्रार्फ ना करता हूं तुम्हारी यात्रा में कोई बाधा ना आए वैसे तुम्हारा नाम क्या है श ताकि शिव मुझे भी मेरी आँखे लोटा दे भगवान शिव तुम्हारी जरूर सुनेंगे ये बासुरिया किसलिए कहीं अंधे कन्णप्पा में कोई महान कला गर तो नहीं चिपा है एकदम सही पहचाना मेरे कन्धे पर जो बासुरिया है वो पेट भरती है और हात में चुमासुरी है वो जी बहलाती है क्या बात मुझे भी कोई अच्छा सा गाना सुनाओ ना देखते हैं देखोगे या सुनोगे देखते हुए सुनूंगा चलो बजाओ ठीक है कि अ कि अ कि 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 झाल झाल सब्सक्राइब कर दो कामाक्षी से आया, मदुराइ मीनाक्षी से आया, काशी विश्वेश्वर से आया, अशिरवाद देने आया, मांगो लक्ष्वी का अशिरवाद मांगो, सोने चांदी की बरसाद मांगो, मेरी बात मानो यजमान, अपना भुदकाल मुझ से सुनो, और अपना भविश्य भी ज कहीं और जाए तुम्हारे पास कुछ नहीं है इसा मत कहूं माते मैं देख सकता हूं लक्ष्मी मा का वर्दान तुम्हारे घर में मौझूद है अब बगवास बंकर लक्ष्मी का वर्दान अच्छा आजा पूरा घर चान मारेगा अगर एक नया पैसा भी मिला तो पांच रु होकर प्रस्तान करेगी प्रस्तान करेगी अब बहुत देर हो गई मेरे पास जो कुछ था पहले ही चला गया है मैं तुझे बता दूँ कि तेरे शाब से अब मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा हमारा खजाना तो 15 साल पहले चला गया लक्ष्मी मा तुम्हें छोड़कर कह भी नहीं गई है असल में अब वो तुम्हें आशिरवात देने आ रही है मैं तो आपको जानकारी देने आया था शाब देने नहीं शाब देना बिल्कुल नहीं चाहता आशिरवात देगी हां तो क्या वो हमारा घर सोने से भर देगी हैं आपके घर में अब सोने चांदी की बरसात होने वाली है, खजाने की रक्षा करने की पूरे जिम्मेदारी अब आपकी होगी पर हमारे पास उसे रखने की तिजोरी नहीं है, उसे रखने के लिए हमें कितना बड़ा गड़ा खोदना पड़ेगा, उस गड़े में च्या जाएगा उस पर ये निर्भर करता है, त एक कदम भी आगे बढ़ाया तो तुम्हारी जबान काटके अपने कुट्टों को खिला दूँगी वैसे भी आज बुद्धवार है मेरा कुट्टा आज मटन खाता है ऐसी बाते मत करो बीटिया जबान से मेरा पेट चलता है चलो निकलो यहां से जाओ यहां से वरना यही गा सकती हो तुम्हारे हाथ में जो मिट्टी लगी है वही तुम्हारी हालत बदलने वाली महान मिट्टी है बहुत सुनली तुम्हारी बगबग तुम्हें क्या लगता है ऐसे शाब देकर तुम हमें डरा सकते हो चलो निकलो यहां से अगर मेरा दिमाग घूम गया ना तो इसी का पास से तुम्हारी चिता जला दूँगी हमेशा आप देता है ना लाएंगा सुनिये कहा ना निकल यहां से तुम कौन हो भाई क्या चाहिए तुम्हें थोड़ा पाने मिल सकता है क्या आओ थैंक्स माजी तुम शहर से हो बेटा हां माजी वैसे तुम तो काफी पढ़े लिखे लगते हो यहां कैसे आना हुआ मेरा नाम शिरी निवास है और मैं जगा जगा घूम कर वहां के अनुभाओं पर एक किताब लिख रहा हूं मैं कार्टून भी बनाता हूं कार्टून मतलब कार्टून मतलब वेंगे चित्रे ओ वो जो पेपर में छपते हैं हसी मजाक वाले आड़े टेढ़े चित्र होते हैं वही ना अरे मैं तो भूली गया यहां आते वक्त मैं मंदिर गया था वहां मुझे यह प्रशाद मिला लीजे न माजी पुझारी जी ने यह प्रशाद तुम्हें द में लिखाओ लीजिए न माजी माजी आप बुरा तो नहीं मानेंगे ना मेरी तवियत कुछ ठीक नहीं है और अगले गाओं में पहुंचते-पहुंचते रात हो जाएगी क्या आज की रात मैं यहां पर रुख सकता हूं हो हो तुमसे चार बातें क्या कर ली हमारी अच्छ काफ़नी हो रही है ऐसी बात नहीं है बेटा तुम देखी रहे हो हम लोग काफी गरीब हैं रात भर चलोगे तो अगले गाओं पहुंच जाओगे और वहां तुम ही सारी सुविधाय मिल जाएंगी तुम यहां नहीं रह पाओगे बेटा मैं तो बहुत से गाओं घुमता मेरे लिए परिशान होने की जुरूत नहीं है जो आप खाएंगे उसे में से दो निवा ले ले लूँगा मैं यहां भाहर सो जाओंगा कोई बात नहीं है समझ गया माजी आपके घर में जवान बेटी है इसलिए आप किसी अजनवी को अपने घर में रखने से डर रही हैं यहीं बात है ना क्या कहा हम डरते हैं मेरा परिवार यहां आसपास में मेलों तक कोई भी घर नहीं है कोई मर भी जाये ना तो किसी को पता नहीं चलेगा पता है आसपास के गाउंवाले मुझे क्या कहते हैं वीराने का शैतान पता है हम तो भूत से भी नहीं डरते इंसान हमारा क्या भी गाड़ेंगे ऐसा कुछ भी नहीं है अब तुम अजनवी हो इसलिए तुम पर भरोसा नहीं कर सकते हैं सही कहा ना मली भगवान की दया से हम किसी को दो निवाला तो खिला ही सकते हैं बेटा हम सब के लिए चावल तो बना ही रही हूँ तो थोड़ा ज्यादा ही बना दूंगी सही क्या रही हूँ ना मली अरे बार बार मुझे क्यों पूछ रहा हूँ मेरा इससे कोई लिना देना नहीं है खिलाओ या ऐसे भगाओ मुझे क्या इसे रहने देना है या नहीं आपका फैसला तुम अंदर आओ ना बेटा कोई बात नहीं मैं यहीं भार सोचाओंगा कोई बात नहीं आ जाओ घर के अंदर से भी आस्मान दिखाई देता है हुआ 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 है सोने जैसा घर है मेरा मेह जैसे उपले जलेंगे तो यह दिखेंगे खूब ही भले तो यह काम क्यों कर रहे हो अरे यह नहीं करूंगा तो रात में पीनी को कैसे मिलेगी तुम भी पीते हो क्या है नहीं, मैं बिल्कुल नहीं पीता, मेरा मतलब शराब नहीं था, मैं कह रहा था, चाय या कॉफी, अच्छा चाय ना, वो चलेगी, सुना, इसको एक कप चाय चाहिए, जो मिलेगा वो चलेगा, ऐसा इसी ने कहा था न, अब देखो जरा कैसे मूँ पाड़ के चाय मांग रहा ह कैसा आदमी है यह, चाय उसे नहीं चाहिए, तेरे बाप को चाहिए, बेटा, हमारे घर में दूद तो है, लेकिन चाय पत्ती नहीं है, हम लोग गरीब हैं, दूद में गुर डाल कर पीते हैं, और शकर खरीदना तो दूर की बात है, पकवास बन कर, ये ठका हुआ है, इसल थी तरह से जानती हुँ, तुमारे पास पैसे है ना, उसी से ले आओ चाह पत्ती, फिर बनाती requires चाह, चल मुझे चाह नहीं चाहिए, खोई बात नहीं पैसे हैं मेरे पास ये लीजी इतने काफी है मैं, अरे नहीं नहीं बेटा तुम तो हमारी हमारी महान हो, तुम से पैसे बला कैसे ले सकता हूं मैं अरे लीजिये ना उसमें क्या है मैं साथ चलूं क्या अरे नहीं नहीं बेटा मेरी साइकल दो लोगों का बोज नहीं उठा पाएगे मैं ले आऊँगा ठीक बाबा बचे हुए पैसे उसे मेरे लिए संत्रे की गोली भी लाना तुम ऐसे क्या देख रहो मुझे तुम्हारी चाय के लिए गाय का दूद मैं ही निकालूँगी तुम्हारा नाम मल्ली है ना मल्ली का अम्मा बाबा प्यार से मल्ली बुलाते हैं ओ तो मैं तुम्हें क्या कहकर बुलाओं मल्ली का हूँ या मल्ली का कहूँ तुम्हें जो ठीक लगता है वो कहूँ लेकिन अभी मुझे शांती से दूद निकालने दो समझे ठीक है मल्ली का अम्हें तुम्हें आत । आत यह क्या है? क्या? यह बला मुद्गल है उससे कसरत करते हैं कौन करता है? मेरे बाबा वो किया करते थे रात की फूर्ती के लिए मतलब? ताकत बढ़ाने के लिए करते थे लेकिन तुम शेहर वाले लोग ऐसी बाते समझ नहीं पाओगे जाने दो क्गल ενसेफे हैं कि लेकिन जाप6 deer जाने वाले ले जाने के लिए दो वो पाओगे अरे सुनो, मैं चायपत्ती ले आया यह संत्रे की गोली मल्ली को दे दे बहुत थक्या अ-अ-अ, अ-अ-अ चाए बहुत अच्छी है थैंक्स तुम्हें भी थैंक्स मुझे क्यों तुमने जो पैसे दिये थे उनसे बाबा मेरे लिए संत्रे की गोली लाए है ना संत्रे की गोली तो मुझे भी बहुत पसंद तुम्हें दू क्या नहीं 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 मीठा खाऊं तो चाय का स्वाच चला जाएगा अरे वाह लगता है यह शहर का छोड़ा कसरत भी करता है एक बात पता है कसरत करने वाले लोगों को चाय कॉफी नहीं पीनी चाहिए तो फिर दूद पीना चाहिए तुम चाहो तो मैं तुम्हें दूद पिला सकती हूं मतलब गाय का दूद पता था मुझे तुमसे काम की उम्मीद करना ही बेकार है यह ऐसे कॉन चिला रहा है पागल है लेकिन पागल लग तो नहीं रहा है कॉन किसके लिए पागल है यह सबको पता नहीं चलता तुम चाह पीलो वरना ठंडी हो जाएगी मली ए मली वी रन आया है तुम यहीं लुको बेटा अब हुआ कहां गई होगी क्या रहे तिरा दिमाग ठिकाने पर नहीं है क्या कल रात फसल को पानी क्यूं नहीं दिया किसी चमया के साथ मजे कर रहा था क्या वो क्या है कि कल आमावस की रात थी ना तो पंडित जी ने घर के बाहर कदम ना रखने के लिए कहा था मेरी फसल को पानी दे देते तो क्या कोई चूडल तुम्हें बकड लेती पैसा चाहिए था तब कोई अमावस बीच में आई थी ना नुकसान तुम्हारा नहीं मेरा हो रहा है फसल सूख गई तो पुरा नुकसान मुझे उठाना पड़ेगा मुझे वक्त से ज्यादा मेरा पैसा प्यारा है लेकिन आप तुम्हें दिखाता हूँ अब ये सब मेरी बरदाश के बाहर हो रहा है ऐसा ही चलता रहा तो मैं तु खिंचनूंगा अपनी जुबान को लगाम दो विरन्ना उस फसल की चिंता हमें तुमसे कहीं ज्यादा है वैसे अगर मजबूरी ना होती तो वो तुम्हारे पास गिर्वी ही नहीं रखी होती और तुम्हारे बक्वास सुनने के लिए हम तुम्हारे नौकर नहीं है मुह मे क्या गलत बोला मैं अपने बालों की कसम खाता हूं मैं कह रहा था कि इतनी बेपरवाई कैसे चलेगी लड़की घर में बिन ब्याई बैठी है मुझे उसकी फिक्र है इसलिए तुम्हें फिक्र करने की जरुरत नहीं एक बार आईने में जाकर अपनी शक्ल देख लेना पू इक मौका दो तो सब ठीक कर दूँगा लेकिन यह आदमी मेरी बात सुनता ही नहीं है कुट्टा कहीं का पागल कुट्टा चुप चाप दूद क्यों नहीं पीते मेरा हाथ चाटने की क्या जरूरत है शकल देखिए कुट्टे से भी बत्तर लगते हो तुम तुम्हें दूद पिलाते हैं इस बात का फाइदा ले रहे हो क्या काट कर फेग दूँगी तुम्हारी जुपान विरन्ना सेट कल शाम को मैं खुद बाबा को खेद भेजती हूँ आपको फिकर करने की कोई जरूरत नहीं है आप जा सकते हैं आज कल गर्मी बहुत बढ़ रही है जादा घर से बाहर मत निकला करो घर जाकर मस्त छास पीकर सो जाओ वरना अंदर की गर्मी निकाननी पड़ कुट्टे दूद्पी बाबा कब से देख रही हूं दो घंटे हो गया थोड़ा मारे ही जा रहे हो आप ऐसा लगता है कि आप यहां अकेले ही काम के हो तो अपना मूँ बंद रखेगी बिना मूँ चलाए काम नहीं कर सकती बिना आवाज के आप क्या क्या करते हो मुझे चाय बहुत ही बढ़िया थी माजी सच कहूं तो चाय आपने पूरे प्यार और लगन से बनाई थी एक कप चाय में तुम्हें प्यार भी मिल गया क्या मां का प्यार किस्मत में था ही नहीं तो आप चोटी सी बात भी कह दो तो मानो प्यार की बरसात लगती है मुझे सुनिया वो जो आदमी आया था वो आपको काफी बुरा भला कह रहा था बात क्या है साहुकार था जरा पकड़ना इसे किसान की जिन्दगी आसान नहीं होती यह घर और यहां की नौ एकड़ जमीन मेरी अपनी है कभी हम सब बहुत खुश थे फिर शायद भगवान को हमारी खुश्या रास नहीं आई हम सब बहुत परिशान हो गए पहले हमारा खलिहान बरबाद हुआ फिर बीमारियां शुरू हो गई अस्पताल और दवाईयों में बहुत खर्च हो गया हमला चार हो गए फिर हमें कर्ज लेना पड़ा और कर्ज का हफता अगर एक बार भी चूप गया तो कर्ज की रकम बढ़ती जाती है ब्याज का पैसा भी उसमें जुड़ जाता है जब ज्यादा दिनों तक हफता नहीं भर पाए तो ये घर और सारी खेती साहुकार को गिर्वी रखनी पड़ी बदकिस्मती मेरा पूरा परिवार जहल रहा है स्वाविमान भूल कर बार बार बेज़िती सहनी पड़ती है किसी वक्त हमारा घर दौलत से भरा पड़ा था लेकिन अब देखो कैसी दूर दशा हो गई है नचाने ये तकलीफें कब खत्म होंगी बेटा जल्दी होंगी माजी आपकी सारी तकलीफें दूर होंगी कब होंगी मैं बूरी हो जाओंगी तब माजी वैसे आपको उसका कितना करजा चुकाना है वो सब तुम चाने दो बेटा कोई बात नहीं बताइए न मुझे 25,000 करजा और 35,000 ब्याच झाल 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 कि माना कि हम मुसीबत में हैं लेकिन हमने तुम्हारे आगे हाथ नहीं पहलाए छी छी ऐसा नहीं है मल्ली का मैं तो एक अनाथ हूँ बचपन से लेकर आज तक कड़ी मेहनत से मैंने ये सब कमया है आप तीन लोग है इजददार लोग है और दिल के भी बहुत अच्छे है दौलत तो आज है और कल नहीं आज दौलत मेरे पास है तो वो कल आपके पास होगी इंसान चाहे तो कुछ भी कर सकता है बस महनत और लगन ज़रूरी होती है आपने अजनबी होकर भी मुझे घर में आसरा दिया अच्छे लोगों के साथ हमेशा अच्छा ही होता है मैं आपको यह सारी दौलत तो नहीं दे रहा लेकिन अगर मैं अकेला इतना कमा सकता हूँ तो जरा सोच कर देखिए कि आप तीनों मिलकर कितना पैसा कमा सकते हैं अगर मैंने कुछ गलत कहा हो तो मुझे माफ कर दीजिए तुम्हें माफी मंगने की जरुरत नहीं है बेटा और ये दौलत तो तुमने कितनी मेहनत से कमाई है ना ये भगवान अप्शागुन हो गया मली जा जा करना है ले बेटा ये सबंदर रखो तुम भी जा करना लो किसलिया माजी अगर किसी पर छिपकली गिर जाये तो उस्नान करना चाहिए ऐसा शास्त्रों में लिखा है जली जाना जा रही हूं झाल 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 झाल झाल ए मल्ली नहा रही है या वहीं अंदर घर बसा रही है नहाने में इतनी देर क्यों लग रही है तुझे हो गया अम्मा बस आती हूं मैं और तेरे पिता-जी खेट जा रहे है ठीक है हाँ ठीक है पर जल्दी आना और बाबा से कहो कि वहां बस काम ही करे कुछ और नहीं मुँ ब दिन तेरी जुबान बच से बत्तर होती जा रही है घर का ध्यान रखना ध्यान रखना हाँ सुन लिया मेरी इतनी फिक्र करने की जरूरत नहीं मेरे बारे में पता है ना तुमको हाँ हाँ पता है मुझे फिर भी मुझे लगा कि एक बार बता दूं चलती हूं हाँ चिपकिली गिरेगी मुझे ये बात पता होती तो पानी गरम करके रखती। क्या पता तुम्हें ठंडे पानी की आदत हो ना हो। हाँ बिल्कुल है मुझे हर जगा गरम पानी थोड़ी मिलता है। नदी हो जहरना हो या तालब, जहां पानी देखें वहां कूच जाता हूँ तुम्हारा इन सब बातों में विश्वास है अब मतलब ये अप्शकुन शकुन वगेरा वगेरा प्राचिन माननेताओं पर शक नहीं करना चाहिए हमारे पूरवजों की कही हर बात के पिछे कुछ मतलब होता ही है मैं उसमें विश्वास करता हूँ और उसके हलाबा माजी ने इतने दिल से कहा तो मुझे ये बात माननी थी बाहर से सख्त लगते हो तुम लेकिन दिल के अच्छे हो तुम्बे वैसे तुम्हारी जबान तो तीही है लेकिन तुम्हें देखकर मुझे लक्ष्मी मा की याद आती है मजा कर रहे हो ना जोट मत बोलो लक्ष्मी मा सर से पैर तक सोना पहनती है उनका गला ऐसे खाली-खाली थोड़ी रहता है अच्छा बस सोने की ही कमी है ना तो सोना मेरे पास है मैं अभी देता हूं तुमको अरे नहीं चाहिए लेकिन तुम चाहो तो एक बार पहन कर देखती हूं पहनने दो के क्या अच्छा थाहिए हुआ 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 है क्या हुआ वो काटा चुप गया बहुत दर्द हो रहा है मुझे कहां पर हुआ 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 है है यह क्या नया नाटक है किसी पराया आत्मी के सामने ऐसा करते तुम्हें शरम नहीं आई ऐसा क्या किया मैंने अच्छा उपर से मुझे सही तुम पूछ रही हो जब से यहां आया हो तब से देखना हूं तुम्हारी नजर कुछ अजीब है तुम मुझे गलत नजर उसे कि ती बस इतनी बात थी और तुम्हें लगा कि मैं तुम्हें फुसला कर खुश करने की कोशिश कर रही थी तुम्हें यह चाल-चलन ठीक नहीं हैं नहीं अब तक मेरी शादी नहीं हुई है लेकिन फिर भी मेरे मन में कभी गलत विचार नहीं आए ऐसा ना पहले कभी हुआ है और ना आगे कभी होगा झाँ आऑु़ए मल्लीका हाँ मैंने जो बात कही उसके लिए मैं शर्मिंदा हूँ ठीक है कोई बात नहीं उससे ये साबित हुआ कि तुम सच में अच्छे इंसान हो जो पसंद नहीं उसके साथ आसा कभी नहीं करोगे जाने तो छोड़ो क्या कहां तुमने नहीं कुछ नहीं माजी और पिता जी अब तक नहीं आए वो बस आते ही होंगे कि अधार कि अधार कि है तो आता है गरीबी आती है घर में छोड़ इसे फिर क्या करने से किसमत चमके की ये बता दो त्योरा कुछ नहीं हो सकता हाँ ठीक है अपना काम करो बेटा माजी रात की खाने में मसाला चावल बना रही हूं तुम खाओगे ना हां माजी खाऊंगा अरे खाकर देखो स्वादिश्ट होता है पता है माजी ठीक है अब माजी है अब माजी मैंने कहा था कि आप छो खिला करी वे खालुंगा लेकिन अगर कुछ और मंगो तो गुस्सा नहीं होंगी मेरा मन कर रहे हैं कि मैं गरमा गरम चिकन करी खाऊं आप खिला सकती यम तो तरह बेटा चिकन कपरी तुमने कहा और चिकन करी तुम्हारे सामने परूष दी जाएगे ऐसा लगता है तुम्हें ये कोई होटल नहीं है बेटा मेरा घर है नहीं बना सकते अरे देखे मैं आपका दिल दुखाना नहीं चाहता जितना भी खर्चा आएगा वो मैं उठाऊंगा कितना होगा यह कोई 20 रुपए अरे बस इतना ही ना ये ये लिजिए 200 रुपए 200 रुपए करी के लिए जो भी सामान लगता है वो सब लेकर आईए और बाकी पैसों का जो भी जी चाहे वो कीजिए मेरी बात सुनिए लोटाइए लो दोना चिकेन खाने का मन कर रहा है तो खिला देते हैं बन जाएगा बेटा और सुनों तुम तैयारी करो आप मेरी बात क्यों नहीं मानते ठीक है लेसुन और अद्रक भी लेते आईएगा खड़ा मसाला और प्यास भी नहीं है घर में ठीक है तुम मुर्गी काटकर दही हो गया है बातरूम का है मुझे पता नहीं है तो क्या बता सकते हैं घर के पीछे छोटा तालाब है उधरी चले जाओ और सुनों उधर बिच्चु बहुत है लाल्टेन लेकर जाना हाँ ठीक है निकल लो निकल लो ओपर वाले ने छपर फार दिया है आज मांगा बीस मिल ग बाता लक्ष्मी खुद तुम्हें आशिरवात देने आ रही है आपके घर में सोने चांदी की बरसाथ होगी उस खजाने की रक्षा करने की सारी सिम्मेदारी तुम्हारी होगी तुम्हारे हाथ में जो बिट्टी लगी है वही तुम्हारी किस्मत बदलने वाली है कौन से खयालों में खोई है मेरी बेटी मैंने तुझे डाटा इसलिए नाराज है क्या इतनी छोटी छोटी बाते तो मैं याद भी नहीं रखती हाँ बिलकुल सही कहा तुने मसाले पीस कर हुए या नहीं ओड़ी इतना बारी क्यों पीश रही है अममा किसे ने अगर तुमसे बीस रूपे मांगे हैं तो तुमने दो सौ रूपे दिये हैं क्या मैं क्या तुझे पागल लगती हूं जो ऐसा करूँगी है ना, तो फिर उसने 200 रुपे क्यों दिये होंगे? मुझे ऐसा लगता है कि वो दौलत उसकी महनत की कमाई नहीं है लेकिन उसने तो कहा था कि उसकी महनत की कमाई है? उसकी महनत की कमाई होती, तो इस तरह से लुटा नहीं देता किसी और के पैसे हैं और उसके मज़े वो ले रहा है वो महनत के पैसे नहीं है, चुराए हुए पैसे हैं ठीवी बोल, वो सुन लेगा वो घर में नहीं है, बाहर गया हुआ है उससे ये पैसे कहां से मिले हैं, इसे हमें क्या? अगर हमने इस बारे में नहीं सोचा तो हमारी ये जिन्दगी कभी नहीं बदलने वाली अम्मा मतलब? उसके सारे पैसे और गहने हमें मिल जाए तो पर ऐसा क्यासे हो सकता है? जिन्दा है तो उसके पास है अगर वो मर गया तो प्रशाद सभी की किस्मत में है ऐसा कहा था ना उसने हम से तो फिर उसकी सारी दौलत भी हमारी ही किस्मत में लिखी हुई है अभी करी के लिए मुर्गी काटो उसे चिकन करी खिलाएंगे पागल हो गई है क्या तू? सही कहा तुमने मेरी इच्छाए उडान भर रही है कुछ मत कहो तुम्हारी जवानी बीच चुकी है पर मेरी नहीं मेरी तकलीफ का अंदाजा किसी को नहीं है मैं क्या चाहती हूँ इसके बारे में किसी ने नहीं सोचा मैं बहुर ज़्यादा नहीं सह सकती इससे ज़्यादा तुमसे और कुछ कहूंगी तो तुम्हें अच्छा नहीं लगेगा हमारी तकलीफे दूर करने का बस यही एक उपाए है और वो है उसकी मौत नहीं अगर अब भी मेरी बाते तुम्हारे दिमाग में नहीं घुस रही है तो और क्या कहूं विरन्ना ने मेरे सामने एक ही रास्ता छोड़ा है तुम लोगों का लिया हुआ कर्जा चुकाने के लिए मुझे उसके साथ सोना पड़ेगा अच्छा इसलिए तो इसकी जा लेना चाहती है सुबा मदारी जो बोल कर गया वो सब तो भूल गई क्या माता लक्षमे खुद तुम्हें आशिरवात देने आ रही है तुम्हारे हाथ में जो मिट्टी लगी है वही होगी तुम्हारी किस्मत बदलने वाली महान मिट्टी इतना ही नहीं वो छिपकली मेरे बाय कंधे पर गिरी और उसके दाएं हाथ पर तुम हमेशा कहती हो ना छिपकली बाय कंधे पर गिरे तो धन लाब होता है और दाएं हाथ पर गिरे तो मौत आती है मुझे पॉर्डर लग रहा है ले सुनिये ना धनिया पाउडर है 100 तुमने सुना ये क्या कह रही है ये एक जूरी धनिया पत्ती और ये कड़ी पत्ता तुम सुन भी रहे हो कि मैं तुमसे क्या कह रही हूं लॉंग काली मिर्च और तिल भी लाया हूं मैं ये लड़की उसे म ते मार डालो ना वैसे उसे मारना असान नहीं होगा पर लक्षमी जी खुद चलकर हमारे दर्वाजे प्याई हैं तो स्वागत करना होगा मैं अब उस वीरना से तंग आ गया हूँ बेटी एक बाप के नाते मैं तुझे कभी कुछ नहीं दे पाया अगर तेरी भलाई इसी में है तो मैं सब करने को तैयार हूँ और अगर के नाते तुझे जो करना है वो कर और मर्द के नाते मेरा काम मैं करूँगा उसे अभी चिकन करी खिलाओ और तुम भी खा कर सो जाओ सुबह देखते हैं सुनिये ना परिभार की गपशप में खलर डाल दी कहीं आप मेरी चिकन करी भूल तो नहीं गया हो ना अरे नहीं नहीं मैं तो इन्हें हिसाब दे रहा था महगाई कितनी बढ़ गई है ना बचे पैसे देता हूं पैसा मैंने कब आप से पैसा मंगा उससे आपके लिए कुछ ले लीजिए नहीं समझे क्या है अभी जाता हूं जल्दी जाइएगा तब तक गरमा गरम चिकन करी बनके तयार होगी तुम्हें जैसा बताया वैसा करो बाकी सब मैं देखता हूं है पुम्हेंय हूं हूं हौ हुँ हुँ माजी, हत्या के बारे में आपका क्या ख्याल है? मतलब, खाने के लिए किसी मुर्गी को मारना इस बारे में आप क्या सोचती हैं यही पूछ रहा था चिकेन खानी की इच्छा तुमारी थी ना? हाँ, बात तो सही है, लेकिन किसी की जान लेकर अपना पेट भरना मुझे कुछ अजीब सा लगता है तो क्या आप तुम चिकेन करी नहीं खाऊँगे? हरे क्योंने, बिल्कुल खाऊंगा? मैं तो बस ऐसी बात कर रहा हूँ असल मैं मुझे बहुत भूग लेगी है अगर चिकेन खाना है, तो इसे मारना ही होगा बात तो सही है, लेकिन मुर्गी को बिना मारे हम उसके स्वात का मजा नहीं उठा सकते? किसी एक की मौत ही किसी और का जीवन होता है स्रिष्टी का यही नियम है बड़े जानवर छोटे जानवरों को मारने के बाद उन्हें खाकर अपना पेट भरते हैं इंसान भी तो जानवरी है, इंसान इंसान को मार कर पेट नहीं भरता अब तक वो समय नहीं आया है, इसलिए अब तक हम चिकन और मटन खाकर अपना पेट भर रहे हैं, और अगर ये बात तुम्हें इतना परिशान करती है, तो मत खाओ इसे, अरे ने, मैं ऐसी गलती कभी नहीं करूँगा, लेकिन अभी ये जो बिचारी मुर्गी मरी है ना, उसके लिए छोटी सी प्राथाना जरूर करूँगा ताकि उसे आत्मशानती मिल जाए बस, बाते ही बनाते रहोगे, या फिर हमें खाना पकाने दोगे, चिकन जरूरी है, आ आप बनाए ना, सुभाईया, मुझ में और पिताजी में एक छोटी सी शर्त लगी है, अब तुम ही बताओ कि हम में से कौन जीतेगा, पिताजी कहते हैं कि कल से तुम दारू नहीं पियोगे, लेकिन मैं कहता है, पियोगे, तो आप तुम बताओ मुझे, ये शर्त कौन जीतेगा, मैं या फिर पिताजी, बाप बेटे मिलकर मेरा मजाग उड़ा रहे हो क्या, पहले बात सुनो, इनसान तकलीफ में शराब पीता है, खुशी में शराब कोई क्यों पियेगा, बताओ मुझे, किसी पियकर क तकलीफ हो, दुख हो, या खुशी हो, मुझे बताओ क्या फरक पड़ता है, अरे, ये क्या बखवास लगा रखी है, चाहो तो दारू बेचना बंद कर सकते हो, फर मुझे रोकने का हक नहीं है तुम्हे, अब मैं तुमारी बात समझा, तुम मुझे परेशान करना चाहते ह ताकि शराब का मुझे पर कोई अजरी ना पड़े और मैं पीता ही रहूं, लेकिन इसका कोई फैदा नहीं होने वाला, आज रात मैं बहुत जरूरी काम करने वाला हूं, बहुत ही जरूरी, और इसके लिए आज मैं ज्यादा नहीं पियोंगा, बेलकुल नहीं, ए राजू एक बहुत लाहर ला, अन्नपुर्ण अम्मा, ओ अन्नपुर्ण अम्मा, हाँ, कल हमें नाइडू सेट के खेत में कटाई के लिए जाना है, वहाँ मजदुरी ज्यादा मिलेगी, तुमार तुमारी बेटी आओगी न, हाँ, जरूर आएंगे, कितने बज़े हैं, वेंक हैं कल हम दोनों काम पर नहीं आ सकते, हे भगवान, क्योरी, नाइडू सेट को तुम दोनों का वादा करके आई हूँ, अब मैं क्या करूँ, किसी और को ले जाओ न, कल हमें कुछ काम है, हाँ, ठीक है, अब चलती हूँ माजी, कल मैं यहां नहीं रहूँगा, तो आप मेरी वज़े से रुक मत जाना, हाँ कल तुम कहीं के नहीं रहोगे, और हमें काम पर जाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, इसलिए तो कल कहीं नहीं जा रहे हैं हम वो, वो क्या है ना बेटा, कल हमें अपने खेत में कुछ काम है, इसलिए उससे मना कर दिया ओ, फिर तो कोई बात नहीं है माजी, बस मेरी वज़े से आप परिशान ना हो इतना ही फिर तो तुम जरूर मरोगे माजी, चिकन बनने में और कितनी देर लगने वाली है, बताइए बस आदा घंटा और बेटा, बाकी सब तयार है बहुत भूग लगी है माजी फिर तो तुम आज भूखे ही मर चाओगे बस आते ही होंगे जानती हो मुझे क्या लगता है कि तुम्हारा पती आज रात को घर आएगा ही नहीं उसकी जेब में काफी पैसे जो है आज उल्टी होने तक पिएगा और चाकर किसी गटर में गिर जाएगा तो अब तु क्या करने की सोच रही है अब तु क्या सपना था मैं उनसे कहकर आया हूँ कि तुम बस पकाओ और खिलाओ इससे ज्यादा वो दोनों कुछ कर भी नहीं पाएंगे कुछ भी नहीं कि राजू कि माजी लगता है चिकन करी बनते बनते अब तो भोर होने वली है इतना ज्यादा मंत पकाईए उसे वरना कहीं ऐसा ना हो कि मुर्गे फिर से जिन्दा हो जाएगी ध्यान रखिए चावल पककर ते यार है बेटा बस धाली पर शोसनी की देर है ठीक ये सब क्या हो रहा है अम्मा जिस्की जान लेनी है उसके लिए ममता जाग रही है क्या मैं करूं तो क्या करूं तुने कहा था हमें बस खाना खिलाना है बाकी सब तुम्हारे बाबा देख लेंगे तुम्हारा क्या मतलब है? मेरा वो पियक्कड बाप? तुम्हें अब भी लगता है वो कुछ कर पाएगा? जब तक सारे पैसे नहीं उड़ाता, तब तक अपना मूह नहीं दिखाएगा. हम उस पर भरोसा नहीं कर सकते. तो अब क्या करने वाली है तू? अगर इसकी मौत हमारे हाथों ही लिखी है, तो इसकी मौत अब कोई नहीं रोक सकता. अब जो भी करना है, हमें ही करना है. नहीं मली. घबराओ मत अमा. इसके खून से हाथ रंगेंगे, तब ही परिशानिया दूर होंगी. मेरी कहने का वो मतलब नहीं था. किसी के खून से अपनी हाथ रंगना सही नहीं है. मतलब? सहर खिलाते हैं. मतलब नहीं हाथ रंगें. हुआ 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 यह क्या बेटा तुम्हारे हाथ गंदे है वो दरसल मैं स्केचिंग कर रहा था शायद स्याही लग गई है मैं हाथ दोग्या दाऊ हुआ हुआ तुम्हारा दिमाग खराब है क्या जरा भीया कर नहीं है तुम्हें यहां काफी अंधेरा है संभल कर चलना सर हां मैं जानता हूं तुम अपने काम करो चलो आओ अमा पुलिस आई है बेटा हां माजी तुम कुछ तिर यहीं रुपना हां जब तक बुलाती नहीं तब तक बाहर मत आना क्यों क्या हुआ माजी घर में कुछ महमान आय हुए हैं अगर इस वक्त तुम्हें यहां देख लिया तो गाओं में गलत-सलत बाते भैलाएंगे तुम समझ सकते हो ना हां समझ गया मैं यहीं रुपता हूं जब तक आप नहीं बुलाती मैं नहीं आऊँगा ठीक है बेटा लगता है आज चिकन करी खाने का नसीब में ही नहीं है आप यहां कैसे शट्टी साब के घर में कोई चोर घुसा था ख़बर मिली है कि वो इधर ही आया है उसी को ढूंड रहे हैं आपने आसपास कोई अंजान आपनी को देखा है अनपुर्णा मा अच्छी खुश्बू आ रही है मटन बना है क्या आँ साहब वो चिकन करी बनाई है अच्छा है तो हमें भी चखने का मौका दो मुझे भी सर अब तू क्यूं भौक रहा है वो काटता नहीं है और अगर काट लिया तो कहते हैं भौकने वाले कुट्टे नहीं काटते हैं हमारे सर दोनों करते हैं सबको पता है आप चलिए बहुत काम है चलिए आईए अरे वाह थाली पहले से तैयार है क्या आप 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 यह मत खाये मैं आपके लिए दूसरी थाली लगाती हो लेकिन क्यों मैं कोई महमान हो चलेगी मुझे चिकेन भी एकदम गर्मा गरम है और क्या चाहिए मुझे इसके लिए दूसरी थाली लेकर आईए कि थाली खुली हुई थी ना अति थिको अज़वड क्हाना के लाना हमारे संस्कार में नहीं में दूसरी थाली पर उसका लाती हूं मली दो थाली लाना मैं करी करम करती हूं अनपुर्णा मा, जल्दबाजी क्यों कर रही हो? आथ से भिसल भी साथ, मली, इसे सफ कर दे, मैं करीक करम कर दे. कर दे जख से वितरा दे मैं, क्या रही हो करूंस करी में मुर्गी का स्वाद बढ़िया है या मसालों का समझ भी नहीं आ रहा है लेकिन आपके हाथों में जादू है कि आपके में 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 आपके में अरे खाने दो अम्मा नीचे ही तो गिरा है खाने दो उसे चिकन बढ़िया था ममा, हमने कहा और आपने खिला दिया, आपका भला होगा, चलता हूँ सर जी, खाना खाकर बहुत ज़्यादा सुस्ति आ रही है, थोड़ी देर यही जपकी लेकर आगे बढ़ते हैं पहले काम करो फिर आराम, अब इसे क्या हुआ, पहले तो हम पर बहुत भौक रहा था, आप देखो कैसे सो रहा है यह ऐसा ही है, खाना खाते ही सो जाता है, आल सी कुटता है सुना तुमने, मतलब यह बिल्कुल तुम्हारे जैसा है, चलो मली, क्या हुआ? उल्टी हो गई तुम जाकर खाना खालो आम्मा तुम्हें अंदर बुला रही है एही हो तुम जाकर ation सकतल क delight भालो ए理ा कास उना अंदर खालो आम्मा जा भालो आम्मा जाकर को छовकर सेथा बिए में तुमा मतलश बालो अंदरा है बाद चाबना है माजी माजी अरे यह क्या कर रहे है बेटा मैं जब से यहां आया हूँ तब से आपके पैर चुना चाहता था माजी अरे चाहता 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 है जहर नहीं मिलाया था ना अपनी बेटी की जिंदगी की परवा नहीं लेकिन एक अजनभी की जान की बहुत परवा है तुम्हें हां? तुम्हारा कर्जा चुकाने के लिए मुझे किसी के साथ सोना पड़ेगा इसकी भी परवा नहीं है न? मली, मेरे दिल को जलाने वाली ऐसी कर्वी बात है क्यों करती है? खुद्दे की मौत देखकर मेरा जी घबरा गया था इसे मानने की हिम्मत नहीं जुटा पाई इसलिए जहर नहीं मिलाया सही है, मेरे लिए कुछ क्यों करोगी? तुम्हारी कौक से जनम लिया है न मैंने मैं ही जहर खाके मर जाती हूँ घबराओ मत जान देने नहीं जारे आच्छा है जो भी हो जाए मैं अपना काम पूरा करके ही रहूँगी ए रादू एक बुदल और ला बहुत हुआ सुभईया, काफी पी रखिया तुमने कल से तुम यहां नहीं आओगे इसलिए मालिक और उनका बेटा तुम्हें जान बूचकर भड़का रहे हैं लेकिन तुम्हें ऐसे पीते देख मुझे लगता है कि कल तक तुम जिन्दा ही नहीं रहोगे यह मुझे कैसी नसियत दे रहा है तू मैंने कल भी पी थी आज भी यहां पी रहा हूं और कल भी पीऊंगा अगर तू चाहता है तो तू भी एक ग्लास ले ले मेरे पास बहुत पैसे हैं बात पैसे की नहीं है अगर तुम सुनोगे तो दारू वारू सब भूल जाओगे असल में तो तुम्हें इसी वक्त अपने घर जाना चाहिए बोल क्या है हार्य मोल और बोलना क्या आप आज है अज तुम्हारे घर में एक मेहमान आया है न में था कि पता है अज दोपैर में यहां एक आड़ मिया थाथा पता है वो आदब कौन था कि मेरे घर को याया है यह बात तुझे कैसे बता चाचा जी पहचाना मुझे मैं सुभया का बेटा चिन्नी क्रिश्ना तुम सुभया के बेटे हो जो कई सालों पहले भाग गया था बेटा तुम वही हो हाँ चाचा जी तुम्हारी मा तुम्हारे लिए हर रोज आसु बहाती है तुम्हारा बाप रोज यहां आता है और शराब पीता है अब तक तुम्हारी बहन की शादी नहीं वी चलो अब तुम वापस आ गये हो तो सब ठीक हो जाएगा हाँ जरूर होगा मैं इसलिए तो वापस आया हूँ चाचा जी एक छोटी सी वेज़े से मैं घर छोड़के चला गया था अब वापस आया हूँ तो कुछ ऐसा करूँगा जिससे माँ पीता जी को लगे कि जो हुआ अच्छा ही हुआ था काशी चाचा जब तक मैं ना कहूं तब तक उन्हें मेरे बारे में कुछ भी बताईएगा मत लेकिन क्यूं बेटा प्लीज मत बताईए चाचा जी चलो ठीक है बेटा जैसा तुम कह रहो हम लोग वैसा ही करेंगे क्रिश्णा तुम बिलकुल अपने नाम कीते रहो एक दम निराले हो तुम जाओ घर जाओ बाद में मि जाओ जान एक करेंगा मत बताईएगा मत बाद में मiquले है तुम करेंख जाओ जाओ इटागा जाओ गड़िक में मिल्म बताईएगा तुम जाओ जाओ ठीका सैना टेता तंस्टीम क्या हाओ है अँपë ुप हंँप अँप हंँप हुआ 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 है यह चाकू करपनाल काटने के लिए है आज हमने मुर्गी भी काटी थी इसी चाकू से आज इसी चाकू से या तो वो मरेगा या फिर मैं मरूंगी अधिर प्रीदियोंगican के लिए और सक्धान से संदी थे की है तो वो! कर दो सर सक्द़र मैं मुर्गी बагंऄत्य आजेख के इस सबस्क्षां एक झामंगीं अध़न करेख वो! झाल झाल यह तो पुरणामा के आवाज है पुरणाक्का ओ पुरणाक्का लगता है कोई नहीं है आपका नाम क्या है श्रीनों श्री निवास उसके जूते यहां कैसे आ गये शुपईया जरूर ताड़ी की दुकान में मिलेगा उसके पुरणाक्का वसे ही पुटता हुआ उसके ज्रीनों लोगता है हुआ पुरक्टता है आपयवा प्सकी वत्कैंप झाली नहीजिए ज्रीनों वत्लस् sadece háग तो बढूआ कर दो करेंख द peng और झाल प्यांग है सुनना सुनना का है वो का है वो हाँ का हाँ का हाँ वो का हाँ वो चिन्नी वेटर चिन्नी सुनन का हाँ वो वो चिन्ने! दौलत तो आज है कल नहीं, आज जो दौलत मेरे पास है वो कल आपके पास होगी चिन्ने! झाल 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 वह जो पीजान कि अल शृतख कार्दी एंक क्या कर दिया थिमांग चिकाने पर है को वोल वोगल कहीं का पर माड़ती चाहिए और तू हसता जा रहा है हाँ ना लायर शरम किया तुछे हाँ हाँ रुक चुछे और तुझे नहीं छोड़ूगी मार मार कर आश्ट्री जांच ही ले लूँ कि मैं रुक जा रुक कार्टी देज़की कार्टी कि एक कहा भाग रहा है चिन्नी तुझे क्या लगता है मैं तुझे छोड़ दूंगी रुक जा वापस आ रुक चला जा और वापस मत आना और अगर वापस आया ना तो तरी जान ले लूँगी कि आया तो फाовых पस्तुमा थेया यु कुना मत थे doivent करने की मिज़ु Match प्रक्राइए कि सिह हात लगाने कहा गने कोण दिया, लेज़ु यह सब मेरी गलती है, अम्मा, मेरी गलती है, मैंने इसकी जान लिये, मेरी, सब मेरी गलती है, मेरी गलती, इसे जनम देना ही, मेरी गलती थी, मेरी गलती, जी जी टे जी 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 किस और वाज कही जी? झाल, झाल. हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु झाल झाल आज का दिन मैं जिन्दगी भर नहीं भूल सकता आज पंदरा सालों बाद मैं अपने परिवार वालों से मिला था जिस पल मैंने मा, पिताजी और मली को देखा उसी पल उन्हें सीने से लगाना चाहता था और बताना चाहता था कि मैं उनका चिन्नी हो लेकिन जब मैंने मेरी बहन मली का उनके प्रती एक अजीब सा विवार देखा तो मैं वहीं पर रुख गया जब वीरना मा और पिताजी से उची आवाज में बात कर रहा था तब मेरा खून खौल उठा मैं उसी पल उसके मूँ पर पैसे फिक कर हमारा घर और जमीन वापस ले सकता था लेकिन मेरी किसी अजीब सी च्छाने मुझे फिर से रोका बाद में मैं समझ गया कि वो मेरी भूल थी जबानी की आग में तड़बती बाकी लड़कियों की तरही मेरी बहन भी जब मेरी तरफ आकरशित होने लगी थी तभी मैं उसे सच्चाई बता देने वाला था क्योंकि पहले ही जितना पुरा होना था हो चुका था अगर तब उसे सच्चाई बता देता तो भाई के घर लोटनी की खुशी से ज़्यदा उसे अपनी गलती का हैसास उमर भर जीने नहीं देता अब मैं उसे और दुखी नहीं देखना चाहता मैं यहां पर अजनवी बन कि आया था और हमेशा इन के लिए अजनवी बन कर ही रहूंगा इसलिए मैं अपना सारा पैसा और सारी दौलत इन्हें के पास छोड़कर कल सुभा मैं अपनी नई यात्रा के लिए निकल जाओंगा ताकि मेरे पिछे ये लोग खुश रह सके हे भगवान मेरी बहन फिर कभी मुझे उस नजर से ना देखे बस यही मैं प्राथना करता हूं और हाँ मेरा परिवार मेरे पीट पीछे हमेशा खुशाल और आबाद रहे प्राथना करता हूं झाल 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 झाल